हेलो दोस्तों, आप सभी को मैं नमस्कार। आप सभी का retail smart investor YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं Rajesh Exports के बारे में। और जैसा कि हम लोग देख रहे हैं ये चार सौ सैंतालीस रुपये पर क्लोजिंग दिया है और आज की तारीख है तीस सितंबर। तो आज इस वीडियो में दोस्तों हम लोग ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर Rajesh Exports क्यों बार बार ऊपर चढ़ करके दोबारा गिर जाता है और क्यों ये निवेशकों को बार बार धोखा दे रहा है, क्यों हम Retail Smart Investor इसमें खरीदारी करके फंस जाते हैं। तो दोस्तों मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने एक Rajesh Exports पर डिटेल फंडामेंटल और technical analysis करके एक वीडियो अपलोड किया था कुछ महीनों पहले। आप उसको भी जा कर के देखें, उसके बाद इस वीडियो को देखें तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा कि मैं इस वीडियो में आज क्या बताने जा रहा हूँ। तो आज इस वीडियो में हम लोग कंसंट्रेट करेंगे कि Rajesh Exports के रिजल्ट किस प्रकार के रहे हैं और इसके financial overview किस प्रकार के हैं, और इन आंकड़ों के आधार पर हम लोग ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्यों बार बार Rajesh Exports हम निवेशकों को धोखा दे रहा है। ये इसमें काफ़ी तेज उछाल आता है, उसके बाद वापस ये गिर जाता है। ये सारी बातों की चर्चा हम लोग इस वीडियो में करने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं। Rajesh Exports की मार्केट कैप की बात करें तो ये तेरह हज़ार दो सौ करोड़ देखने को मिल रही है। और अगर इसके रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो ये बारह पॉइंट चार पाँच परसेंट को देखने को मिल रही है। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड ये नौ पॉइंट तीन नौ परसेंट देखने को मिल रही है, जो कि बेहद ही ख़राब है। और अगर इसके प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर्स इसमें चौवन परसेंट स्टॉक होल्ड किए हुए हैं। और डिविडेंड यील्ड इस स्टॉक का जीरो है। करंट भाव जो है चार सौ सैंतालीस रुपये है, बावन वीक हाई आठ सौ रुपये है, बावन वीक लो चार सौ इकतालीस रुपये। यानी कि ये स्टॉक जो है जब मार्केट इतने उच्चतम स्तर पर चल रहा है तो ये अपने बावन वीक लो के आसपास ट्रेड कर रहा है। अगर हम लोग दोस्तों सेम सेक्टर के इनके पियर्स कंपनी की बात करें तो इसके पियर्स कंपनी है टाइटन कंपनी, वैभव ग्लोबल। अगर इन दोनों स्टॉक को हम लोग देखें तो ये काफ़ी दोनों स्टॉक आउट परफॉर्म कर रहे हैं। लेकिन Rajesh Exports जो कि दो नंबर पर आती है मार्केट कैप के हिसाब से, ये जो अंडर परफॉर्म कर रही है और बावन वीक लो के आसपास ट्रेड कर रही है। लेकिन अगर हम लोग वैभव ग्लोबल को देखें तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं ये बावन वीक का हाई के आसपास ट्रेड कर रही है। और अगर हम लोग टाइटन कंपनी की भी बात करें दोस्तों तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि ये भी बावन वीक हाई के आसपास ट्रेड कर रही है, जबकि Rajesh Exports जो है वो बावन वीक लो के आसपास ट्रेड कर रही है। तो क्या कारण है कि ये बावन वीक लो के आसपास ट्रेड कर रही है, जबकि इसके पियर्स कंपनी है टाइटन और वैभव ग्लोबल वो बावन वीक हाई के आसपास ट्रेड कर रहे हैं। इसको हम लोग आज समझने की कोशिश करते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग इसके फंडामेंटल को एनालाइज करते हैं कि इसके फंडामेंटल्स किस प्रकार के रह रहे हैं जिसके चलते ये बावन वीक लो पर ट्रेड कर रही है। दोस्तों अगर हम लोग Rajesh Exports के पिछले आठ सालों का अगर सेल्स फिगर देखें तो एफ वाई थर्टीन में Rajesh Exports इकतीस हज़ार दो सौ छब्बीस करोड़ का सेल्स करती थी। एफ वाई फोर्टीन में इनके सेल्स में गिरावट देखने को मिली, वापस एफ वाई फिफ्टीन में इसमें ग्रोथ देखने को मिला और एफ वाई फिफ्टीन के रेस्पेक्ट में एफ वाई सिक्सटीन में इनका जो सेल्स ग्रोथ रहा है काफ़ी ट्रिमेंडस देखने को मिल रहा है, जो कि पचास हज़ार से बढ़ कर के सीधे एक लाख पैंसठ हज़ार एक सौ उनासी करोड़ देखने को मिला। काफ़ी तगड़ा ग्रोथ इनके सेल्स में देखने को मिला है एफ वाई फिफ्टीन और सिक्सटीन के बीच में। उसके बाद फिर देखिए दोस्तों, एफ वाई सिक्सटीन से एफ वाई सेवनटीन में इनका ग्रोथ फिर से वापस काफ़ी तगड़ा रहा है और एफ वाई सेवनटीन से एफ वाई एटीन में इनका फिर से डिग्रोथ हो गया है और एफ वाई एटीन से एफ वाई नाइनटीन में फिर इनका जो है सेल्स में डिग्रोथ देखने को मिला है और एफ वाई नाइनटीन से एफ वाई ट्वेंटी में फिर से इनका ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं दोस्तों कि ये कंपनी जो है इनका जो सेल्स फिगर है समय के साथ काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिला है। लेकिन अगर हम लोग ओवरऑल अगर देखें तो एफ वाई थर्टीन के बनिस्बत एफ वाई ट्वेंटी में ये कंपनी जो है अपने सेल्स ग्रोथ में काफ़ी तगड़ा जंप कर पाई है। लगभग आठ गुना का जंप देखने को मिला है इन पिछले आठ सालों में। तो सेल्स के मामले में लंबे समय में Rajesh Exports काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाया, अपने सेल्स को इन्होंने आठ गुना बढ़ाया। अब चलिए दोस्तों इनके नेट प्रॉफिट को भी चेक कर लेते हैं कि इन आठ सालों में इनका जब सेल्स ग्रोथ बढ़ा है तो नेट प्रॉफिट कितना बढ़ा है।
तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि एफ वाई थर्टीन में ये चार सौ तिरपन करोड़ का नेट प्रॉफिट रिपोर्ट करती थी, जो कि एफ वाई ट्वेंटी में ये बढ़ करके बारह सौ छः करोड़ हो गया। तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि इनके नेट प्रॉफिट में भी जो है तीन गुना का जंप देखने को मिल रहा है। तो इनका सेल्स ग्रोथ हुआ है आठ गुना और नेट प्रॉफिट जो ग्रोथ हुआ है तीन गुना। लेकिन अगर हम लोग दोस्तों ध्यान से देखें तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि एफ वाई सेवनटीन से एफ वाई सेवनटीन से इनके जो नेट प्रॉफिट के फिगर हैं वो लगातार एक इस एक ही स्तर पर देखने को मिल रहे हैं, लगभग एक ही स्तर देखने को मिल रहा है। यानी कि इनका जो नेट प्रॉफिट का ग्रोथ है वो स्टैगनेट सा हो गया है, जबकि इस पीरियड में इनका जो सेल्स ग्रोथ है वो काफ़ी तगड़ा देखने को मिल रहा है। तो ये कंपनी सेल्स तो बढ़ा पाने में सक्षम हुई है, लेकिन इनका नेट प्रॉफिट ग्रोथ नहीं हो पा रहा है। और अगर हम लोग इसके कारण को जानने की कोशिश करें दोस्तों तो हम लोग देख रहे हैं कि ये पहले इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन थ्री परसेंट हुआ करता था, जो कि अब घट करके एक परसेंट हो गया है। कोई भी बिजनेस एक परसेंट के प्रॉफिट मार्जिन में बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएगा और इसलिए जो निवेशक हैं इसको डिसलाइक कर रहे हैं, जो बड़े निवेशक हैं इसको डिसलाइक करते हैं कि ये कंपनी जो है एक परसेंट के प्रॉफिट मार्जिन पर काम कर रही है। अब चलिए दोस्तों इसके क्वार्टरली रिजल्ट को भी चेक कर लेते हैं कि क्वार्टरली बेसिस पर इन्होंने जो अपना रिजल्ट प्रस्तुत किया है जून क्वार्टर का और मार्च क्वार्टर का, वो इन्होंने कैसा रिजल्ट लेकर के हम निवेशकों के सामने आया है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम लोग जून क्वार्टर के रिजल्ट को कंपेयर करें लास्ट ईयर के जून क्वार्टर से, तो यहाँ पर देख रहे हैं लास्ट ईयर जून क्वार्टर यानी दो हज़ार उन्नीस में इसने चालीस हज़ार छः सौ उन्नीस करोड़ का सेल्स रिपोर्ट किया था, जो कि जून दो हज़ार बीस में बढ़ करके ये छियालीस हज़ार चौवन करोड़ का सेल्स हो गया। तो इनके सेल्स में ईयर ऑन ईयर जो है पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिल रहा है। अगर सेम पीरियड में अगर हम लोग नेट प्रॉफिट की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं नेट प्रॉफिट में इनका जून क्वार्टर लास्ट ईयर जो है तीन सौ दो करोड़ का ये नेट प्रॉफिट रिपोर्ट की थी, जबकि जून दो हज़ार बीस में इसने मात्र एक सौ बावन करोड़ का नेट प्रॉफिट रिपोर्ट किया है, जबकि इनके सेल्स में काफ़ी वृद्धि देखने को मिली है, जबकि सेम पीरियड में इनके नेट प्रॉफिट में डिग्रोथ देखने को मिला है, जो कि काफ़ी चिंताजनक है। और एक चीज़ और यहाँ पर मार्क कीजिएगा दोस्तों कि जून क्वार्टर में इनका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो जीरो परसेंट हो गया है, जो कि पहले वन परसेंट हुआ करता था। तो वन परसेंट अपने आप में काफ़ी कम मार्जिन पर ये काम कर रही थी, अब तो ये जीरो हो गया है। तो अब दोस्तों आप खुद ही आप समझ सकते हैं कि जो कंपनी एनुअल बेसिस पर एक परसेंट के मार्जिन पर काम करती है और जून क्वार्टर में इसने अपना प्रॉफिट मार्जिन जो है जीरो परसेंट कर लिया है, तो इसके शेयर भाव में आपको उछाल कहाँ से देखने को मिलेगा। हम लोग कभी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि जीरो परसेंट मार्जिन या एक परसेंट मार्जिन में काम करने वाली कंपनी के शेयर भाव में उछाल देखने को मिलेगा। तो आखिर उछाल आता क्यों है इस शेयर में? तो दोस्तों मार्केट अभी उच्चतम स्तरों पर चल रहा है और आप जैसा कि सभी लोग जानते हैं कि हर स्टॉक में जो है ऑपरेटर्स लगे हुए रहते हैं, तो उनके द्वारा काफ़ी मात्रा में रिटेल निवेशकों को यहाँ पर फंसाने के लिए लगातार जो है किसी किसी स्टॉक को तेज़ गति से उनके भाव को चढ़ाया जाता है और ऊपरी स्तरों पर जा कर के वो अपना माल काट लेते हैं और हम Retail Smart Investor उसमें फंस जाते हैं। अगर इसके टेक्निकल चार्ट को देखें दोस्तों तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि जो Rajesh Exports है वो दो सौ एम आर से ऊपर ट्रेड कर रहा है और हंड्रेड एम आर से नीचे ट्रेड कर रहा है, और फिफ्टी एम आर को ये कब का ये तोड़ कर नीचे आ चुका है और ये अभी हंड्रेड एम आर को भी तोड़ करके नीचे फोर फिफ्टी थ्री पर ये ट्रेड कर रहा है। और अगर हम लोग इसके नियरेस्ट रेसिस्टेंस को देखें कि ये कहाँ पर है, तो लगभग इन्हीं स्तरों पर जो है फोर फिफ्टी के आसपास जो है हम लोगों को रेसिस्टेंस देखने को मिल रहा है Rajesh Exports का, जो कि इन्हीं स्तरों के आसपास है और ये काफ़ी क्रूशियल लेवल है दोस्तों। और मार्केट याद रखिए कि अपने हाई पर ट्रेड कर रहा है और मार्केट काफ़ी रिच वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रहा है, इसमें कभी भी तगड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। वो कब आएगा ये तो हम लोग अनुमान नहीं लगा सकते हैं, लेकिन आएगा ज़रूर। और जब ये अपने स्ट्रांग रेसिस्टेंस के पास, लंबे समय के स्ट्रांग रेसिस्टेंस के पास ये स्टॉक पहुंच चुका है और इसके जून के रिजल्ट काफ़ी ख़राब रहे थे, तो अगर मार्केट में गिरावट आती है तो हम लोग आने वाले दिनों में इस शेयर में भी काफ़ी तेज़ गिरावट देख सकते हैं। और इनके चार्ट से ये तो साफ नज़र आ रहा है दोस्तों कि अगर इस स्टॉक में गिरावट आती है मार्केट में गिरावट के साथ, तो यहाँ से ये आधा होता हुआ भी दिख दिख सकता है आने वाले दिनों में, क्योंकि इसके रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे नहीं आ रहे हैं, ये काफ़ी कम प्रॉफिट मार्जिन पर काम कर रही है। तो दोस्तों मैंने अपना व्यू इस वीडियो में दे दिया कि क्यों Rajesh Exports में लगातार जो है उतार चढ़ाव देखने को मिलता है। ये चलता तो है बहुत तेज़ी से, लेकिन वापस जो है गिर के नीचे आ जाता है और वहाँ पर ही ये ट्रेड करता रहता है। हमने अपना व्यू बता दिया, बाकी आपको अपना डिसीजन खुद लेना है।
आप खुद ही समझदार हो कि आपको क्या करना है। जब आपके सामने जो टाइटन कंपनी और वैभव ग्लोबल जैसे स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल वाले कंपनी पड़े हुए हैं तो आपको Rajesh Exports में किस प्रकार का व्यू रखना चाहिए आप खुद बना सकते हो। तो दोस्तों अभी तक मेरे वीडियो को वॉच करने के लिए आपका धन्यवाद और मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो आप ज़रूर मेरे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें और इसे लाइक भी करें और आप मेरे नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करेंगे। इसके साथ ही आप सभी को मेरा नमस्कार।